Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. So today we will talk about how to enable secure boot on your all Windows. Okay, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. So हमें सबसे पहले स्टार्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। Then आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे हमें सिस्टम पे क्लिक करना है। सिस्टम पे क्लिक करने के बाद आपको रिकवरी पे क्लिक करना है, ठीक है। रिकवरी पे क्लिक करने के बाद रिकवरी ऑप्शंस में आपको शो करेगा एडवांस्ड स्टार्टअप, then आपको रीस्टार्ट now पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप लोग रीस्टार्ट now पे क्लिक करेंगे, आपका जैसे ही पीसी रीस्टार्ट होगा, आपको आपके जो भी आपके पास मॉडल है, लाइक आपके पास अगर लेनोवो का होगा, एचपी का होगा, डेल का होगा, तो आपको एफ वन प्रेस करना है, ठीक है। Then आपके पीसी में बी आई ओ एस जो सेटअप रहता है वो यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस में आपको शो करेगा, ठीक है। जैसे ही आप इस सेटअप में आते हैं वहाँ पे गाइस, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है Secure Boot का, ठीक है। Secure Boot को आपको सिंपल इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद आपको एफ टेन प्रेस करना है, आपका चेंजेस हो जाएगा, सेव चेंज हो जाएगा। Then आपको रिस्टार्ट कर लेना है, आपका ये जो सेटअप रहेगा वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल आपको बायोस में जाने के बाद में Secure Boot को इनेबल कर देना है, एफ टेन को प्रेस करना है, then आपका ये चेंज हो जाएगा। आपको रिस्टार्ट करना है, then आपका ये जो सेटअप रहेगा वो कंप्लीट हो जाएगा। काफ़ी लोगों को डाउट रहेगा कि मैं ये खुद से क्यों नहीं बता रहा हूँ, मैं ऐसा बोल के क्यों बता रहा हूँ। देखिए, अगर मैं बायोस सेटिंग को ओपन करूँगा अपने पीसी में तो जो हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है वो यहाँ पे नहीं चलेगा, ठीक है। तो जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि बायोस में जाने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, यहीं पे आपको ऑप्शन मिलता है Secure Boot का, उसको सिंपल इनेबल करना है, एफ टेन को प्रेस करना है, वो चेंज हो जाएगा। Then आपको रिस्टार्ट करना, आपका जो सेटअप रहेगा वो कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपका फिर भी डाउट रहेगा तो आप लोग हमें WhatsApp कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.